Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे हलवाई की छः स्पेशल रेसिपीज़ जो आप कभी भी त्योहारों में या फिर जब भी मीठा खाने का मन करे या घर में मेहमान आ जाए तो आप इन सभी रेसिपीज़ को बना के घर में रख सकते हो और कभी भी मीठा खाने का मन करे तब भी आप इसको बना सकते हो। बहुत ही सिंपल और घर में रखे हुए तीन से चार चीज़ों से बनने वाली ये सारी रेसिपीज़ है। आटा, चावल, बेसन, मैदा, बहुत सिंपल तरीके से इन सभी चीज़ों की मिठाई बनाने का तरीका बताया है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे आटा बर्फी रेसिपी जो कि सबकी फेवरेट है और सबको पसंद भी है। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक पैन जिसमें हमने लिया है गेहूं का आटा। ये नॉर्मल वही आटा है जिससे आप रोटी वगैरह बनाते हैं घर में, वही वाला आटा हमने यहाँ पे लिया है। ग्राम में बताऊँ तो 200 ग्राम है, मतलब अगर कप से देखें तो ये सवा कप के करीब, मतलब एक कप में 160 ग्राम के करीब आता है। तो सवा कप मिला के 200 ग्राम हमने यहाँ पे गेहूँ का आटा यूज़ किया है। इसकी जगह पे आप थोड़ा बहुत इसमें चाहो टेस्ट के लिए बेसन भी यूज़ कर सकते हो। हमने सिर्फ आटे से बनाया है, इसको सिर्फ आटे से बनाएंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट रहेगा और बहुत ही परफेक्ट बनेगी। बेसन से और थोड़ा टेस्ट बढ़ जाएगा, अगर आप बेसन डालना है तो डाल भी सकते हैं। थोड़ा सा हम इसको ऐसे ही ड्राई भूनेंगे। ड्राई भूनने से क्या होगा, इसमें थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर जैसा आ जाएगा और ये हल्का सा दानेदार भी हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट। हल्का सा दो तीन मिनट इसको भूनने के बाद उसके बाद हम इसमें घी डालेंगे। उसके बाद फिर घी के साथ इसको हम भूनेंगे। घी हमने यूज़ किया है आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब कि हमने डेढ़ सौ ग्राम घी डाला है। ये आधा कप घी अभी मैंने डाला और ये 120 ग्राम के करीब है, तो 15-20 ग्राम जो घी कम है वो अभी हम थोड़ी देर में डालेंगे। पहले इसको मिक्स करके देख लेंगे। अगर घी कम लगे या फिर बहुत ज़्यादा घी नहीं खाने का मन हो, कम घी में बनाना चाहे तो कम घी में बना सकते हो। घी कम लगे तो आप थोड़ा बहुत और इस टाइम पे यहाँ पे डाल सकते हो। मुझे घी थोड़ा सा कम लग रहा था क्योंकि हलवाई के हिसाब से जब हम बनाते हैं तो घी में अच्छे से जब आटा भुना हुआ रहता है तभी अच्छा टेस्ट आता है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे एक टेबल स्पून जितना घी और डाल दिया। मतलब कि टोटल घी हमने यूज़ किया है डेढ़ सौ ग्राम और दो सौ ग्राम हमने आटा यूज़ किया था। तो दो सौ ग्राम आटे के लिए डेढ़ सौ ग्राम घी हम यूज़ करेंगे। डेढ़ सौ ग्राम घी हमने अच्छे से डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से भूनेंगे। तीन से चार मिनट लो फ्लेम पे भूनना है। आटे का जो कलर है वो बहुत ज़्यादा डार्क ना हो, बहुत ज़्यादा चेंज ना हो। लो फ्लेम पे इसीलिए भूनेंगे ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, लेकिन कलर बहुत ज़्यादा चेंज ना हो। इसीलिए बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनना है ताकि इस तरह से जब ये भुन जाए तो हल्का सा ही ब्राउन हो और उसके बाद ये बिल्कुल परफेक्ट घी जैसा ऐसे छोड़ने लग जाए। अब ये बिल्कुल रेडी है। चार से पाँच मिनट मैंने भुना इसको लो फ्लेम पे। अब एक दूसरे पैन में हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी हम यूज़ करेंगे जितना कि हमने आटा यूज़ किया है, मतलब कि एक कप चीनी हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, दो सौ ग्राम है।
और जिस जितना हम चीनी यूज़ कर रहे हैं उसका हाफ हमें पानी चाहिए होगा, मतलब कि हंड्रेड एम एल के करीब, यानी कि आधा कप पानी हमने इसके अंदर डाल दिया है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, एक बार अच्छे से उबलने देंगे। जब हमारी चाशनी इस तरह से एक बार अच्छे से उबल जाए तो हम हल्का सा तार जैसा इसमें बनाएंगे, मतलब तार बनानी नहीं है, ऑलमोस्ट तार बनने वाली हो जाए इतना हमें इसको उबालना है बस। ये देखिए हल्की चिपचिपी शहद जैसी जो चाशनी बन जाती है वो ऐसी चाशनी होनी चाहिए। देखिए एकदम तार नहीं बन रही लेकिन तार बनने वाली है ऑलमोस्ट, तो इतने ही चाशनी हमें गाढ़ी रखनी है। गैस को हम थोड़ा लो फ्लेम पे करेंगे और आटे को हम गैस पे रखेंगे। इसमें फ्लेवर के लिए कई चीज़ें अलग-अलग तरीके के मिक्स कर सकते हो आप, जैसे कोई काजू या बादाम का पाउडर भी पीस के आप इसके अंदर डाल सकते हो, इसके अंदर नारियल का पाउडर भी डाल सकते हो, या फिर आप एक चौथाई कप यानी कि तीन बड़े चम्मच जितना मिल्क पाउडर डाल सकते हो। मिल्क पाउडर डालने से क्या होगा कि ये खाने में आटे का हलवा नहीं लगेगा एकदम, मतलब कि जो फ्लेवर है वो थोड़ा मावा की तरफ चला जाएगा, मावा जैसा एकदम टेस्ट आने लग जाएगा, थोड़ा टेस्टी बन जाएगा। तो मिल्क पाउडर डाल सकते हो या ड्राई फ्रूट का कोई भी पाउडर डाल सकते हो या कोकोनट का पाउडर डाल सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन है जो डालना चाहें इसके अंदर डाल के मिक्स कर सकते हैं। तीन चम्मच हमने डाला है मिल्क पाउडर, अच्छे से इसको मिक्स करना है। अभी शुगर सिरप डालने से, चाशनी डालने से पहले ही इसको मिक्स कर लेना। अगर हम चाशनी डालने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे तो उसमें लम्स और गुठलियाँ बन सकती हैं, तो इसीलिए मिल्क पाउडर हमने पहले ही मिक्स कर दिया, क्योंकि घी में जो गुठलियाँ हैं वो नहीं बनती। अब हम इसके अंदर चाशनी डाल देंगे। देखिए चाशनी हमने जो बना के रखी थी वो हमने इसके अंदर डाल दिया है। अच्छे से इसको अब हम मिक्स करेंगे, ये तुरंत ही गाढ़ा हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट, ये एकदम डो जैसा बन जाएगा। बहुत ज़्यादा नहीं, लो फ्लेम पे एक या दो मिनट ही हम इसको पकाएंगे तो पैन को बिल्कुल ये छोड़ना स्टार्ट कर देगा। अभी देखिए मिक्स हो गया है बिल्कुल अच्छे से, कोई लम्स और कोई गुठलियाँ वगैरह नहीं बनी है। लगातार इसको हम चलाते रहेंगे एक मिनट तक। एक मिनट ये बिल्कुल पैन को छोड़ना स्टार्ट कर देगा, मतलब जो घी है वो थोड़ा बहुत घी छोड़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो जब घी छोड़ने लग जाए, बिल्कुल ये पैन को छोड़ के एकदम डो जैसा बनने लग जाए, ये देखिए इस तरह से, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है। बस एक या दो मिनट ही इसको पकाना है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये बिल्कुल बर्फ़ी सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। हमने तार वाली चाशनी इसलिए नहीं बनाई ताकि जो आटे के एक एक दाना है वो बिल्कुल अच्छे से फूल जाए, खाने में ऐसे मतलब दाने दाने जैसा ना लगे, बिल्कुल परफेक्ट एकदम मॉइस्ट और सॉफ्ट सॉफ्ट सी बर्फ़ी खाने में लगे। तो इसीलिए हमने जो तार वाली चाशनी है वो नहीं बनाई है। तो एक दो मिनट पकाने के बाद अब ये बिल्कुल सेट होने के लिए बर्फ़ी रेडी है। लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और गैस अब हम बंद कर देंगे क्योंकि अब ये बर्फ़ी सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। लेकिन इसको चेक कैसे करना है कि ये रेडी है या नहीं, बिल्कुल सेट होने के लिए चेक करने के लिए बस क्या करना कि गैस को पहले बंद कर देना, उसके बाद थोड़ा सा इस तरह से उठा के अपने फिंगर में थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेना, नहीं तो फिंगर जल सकता है, हाथ जल सकता है। तो ऐसे गोल गोल घुमा के देखना है, अगर ये आपके हाथ में ना चिपके बिल्कुल, तो इसका मतलब है बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है। तो बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा, तो इसका मतलब बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना, बस पाँच मिनट के लिए साइड में रख देना है। तब तक हम इस तरह की कोई भी बर्फ़ी वाली ट्रे हो या थाली हो, कोई भी चीज़ हो, उसमें ऑयल लगा के थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर देंगे इस तरह से। इसी के अंदर हम बर्फ़ी को सेट करेंगे। इसमें आप चाहो तो बटर पेपर भी लगा सकते हो अगर आपको इसे उल्टा करके निकालना है तो, लेकिन हमें इसमें पीसेस को कट कर लेना है, इसीलिए हम इसके अंदर बटर पेपर नहीं लगा रहे। बस इसको हम जो बर्फ़ी का मिक्स है वो हम डाल देंगे और थोड़ा सा ही ऑयल इसके अंदर लगाया है। और उसके बाद अच्छी तरह से इसको हम फैला देंगे। फैलाने के बाद करीब एक से दो घंटे के लिए हम इसको रख देंगे सेट होने के लिए। थोड़े से ड्राई फ्रूट वगैरह इसके ऊपर आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, चांदी का वर्क लगाना चाहो तो आप वो भी लगा सकते हो। मैंने थोड़े से कटे हुए पिस्ता और बादाम लगा दिया है। अब ये बिल्कुल रेडी है। दो तीन घंटे हम इसको रख देते हैं। दो घंटे के बाद जब इसको हम कट करेंगे, आप देख सकते हो बिल्कुल ये सेट होके रेडी है। और इसको अब हम कट कर सकते हैं। आप चाहो तो जल्दी कट करना चाहते हो तो आधे घंटे के लिए इसको फ्रिज में भी रख सकते हो। तो अब दो घंटे के बाद ये बिल्कुल अच्छे से सेट है। इसको हम नॉर्मल किसी भी शेप में या किसी भी साइज़ में जैसे भी पीसेस कट है वैसे हम इसको कट कर लेंगे। बिल्कुल सिंपल तरीके से इसकी कटिंग हो जाती है और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही परफेक्ट मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी बनके रेडी है। और वो भी एक किलो है, ये एक किलो से थोड़ा बहुत कम होगा, मतलब कि एक दो सौ ग्राम आटे में अगर हम प्रॉपर हलवाई के हिसाब से बनाएं तो एक किलो बर्फ़ी बनके रेडी हो जाती है। मैंने नॉर्मली चीनी हलवाई के हिसाब से कम डाला है, इसीलिए हो सकता है कि थोड़ा बहुत एक किलो से कम हो, बाकी एक किलो के लगभग है ये अगर हम बॉक्स में पैक करेंगे तो। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी हमारी बनके रेडी है। सेकंड हम बनाएंगे बेसन की बर्फ़ी। बेसन तो सबके घर में होता ही है। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक कढ़ाई या कोई भी पैन आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे एक कप जितना बेसन, यानी कि 160 ग्राम बेसन है। और इसी में आधा कप हम डालेंगे मैदा। मैदा डालना ऑप्शनल है, अगर मैदा नहीं डालना चाहते तो आप डेढ़ कप या दो कप बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। मैदा यहाँ पे हलवाई इसलिए डालते हैं ताकि कलर अच्छा आता है, टेक्सचर अच्छा आता है और थोड़ी सी बाइंडिंग इसमें मिलती है। इसमें हम अभी कोई घी वगैरह नहीं डालेंगे, घी तेल कुछ नहीं डालना है, पहले ऐसे ही इसको भून लेना है। ऐसे भूनने से, सूखा भूनने से क्या होता है कि इसमें हल्का सा स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा और हल्का सा ये दानेदार भी हो जाएगा। तो जब बाद में हम घी का यूज़ करेंगे तो घी कम यूज़ होगा, मतलब कि कम घी में इसको हम फिर बाद में बना सकते हैं। ये देखिए थोड़ा सा इसको ऐसे भूनना है दो तीन मिनट के लिए। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे घी। आधा कप घी मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, मतलब कि 100 से 120 ग्राम के करीब घी है। कम ज़्यादा हो जाए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा कम नहीं करना क्योंकि मैंने ऑलरेडी कम ही डाला है घी।
अच्छे से मिक्स करेंगे और घी के साथ इसको हम ब्राउन होने तक भूनेंगे। जब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से ब्राउन ना देखने लग जाए तब तक हम इसको भूनेंगे। तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा इसको लो फ्लेम पे भूनने में। तब तक भूनना है जब तक कि ये हल्का सा घी ना छोड़ना स्टार्ट। हमने घी ऑलरेडी कम डाला है तो बहुत ज़्यादा घी नहीं छोड़ेगा, बस इस तरह से ऐसे मतलब कि हल्का ब्राउन होने लग जाएगा और थोड़ा थोड़ा ये गीला गीला लगने लग जाएगा, मतलब कि थोड़ा बहुत ये घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। देखिए इस तरह से जब ये इतना ब्राउन हो जाए तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल परफेक्ट भुन चुका है, बिल्कुल रेडी है। इसके अंदर कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ये चेक करने के लिए हल्का सा पानी इसमें छिड़क के देखेंगे तो हल्का सा छन छन करने की आवाज़ आएगी, जैसे हम गरम तेल में पानी छिड़कते हैं तो आवाज़ आती है ना, वैसी वाली। तो दो मिनट के लिए इसको हम साइड में रखेंगे। एक दूसरा पैन रखेंगे गैस पे, इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी उतना ही डालना है जिस कटोरी या कप से बेसन हमने यूज़ किया है, बेसन और मैदा, तो हमने डेढ़ कप चीनी यहाँ पे डाला है, 300 ग्राम के करीब चीनी है। मतलब जितना बेसन और मैदा हमने यूज़ किया है उतना ही चीनी डालना है, और जितना चीनी डाला है उसका हाफ पानी डालना है। मतलब कि 300 ग्राम हमने चीनी डाला है तो 150 एम एल हमने पानी डाल दिया है, मतलब कि चीनी का हाफ पानी डालना है। अच्छे से इसको उबालना है और जब ये उबल जाए इस तरह से तो उसके बाद एक मिनट तक इसको उबालना है ताकि इसमें एक तार वाली चाशनी बन जाए। हमें एक तार वाली हल्की पतली तार वाली चाशनी बनानी है। एक मिनट के करीब आप उसको उबालेंगे तो इस तरह की हल्की पतली तार वाली चाशनी बन जाएगी। देखिए हल्की सी तार इस तरह से जब बनने लग जाए तो इसका मतलब है कि जो हमारी चाशनी है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करके जो बेसन है उस बेसन में हम ये सारी चाशनी डाल देंगे धीरे धीरे करके और अच्छी तरह से इसको हमें मिक्स है। ये देखिए बेसन हमारा बिल्कुल भुन के रेडी है और बिल्कुल अच्छे से भुना हुआ रहता है तो जो टेस्ट है बेसन बर्फ़ी का वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। सारी चाशनी डालने के बाद अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। इसमें कोई लम्स या गुठलियाँ वगैरह नहीं बनेंगी, बिल्कुल आसानी से ये मिक्स हो जाता है। बस हमने इसको बिल्कुल अच्छे से चलाते हुए मिक्स करना है। गैस को ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, हमने ऑलरेडी तार वाली चाशनी बनाई है तो हमारी बर्फ़ी बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगी, बिल्कुल सॉफ्ट बर्फ़ी सेट होगी, बिल्कुल परफेक्ट हलवाई जैसे। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा येलो फूड कलर इसके अंदर डालना चाहे तो आप डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। फूड कलर रेड वाला भी डाल सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे कलर जैसा मार्केट का देना है वो उस हिसाब से कलर डालते हैं। थोड़ा सा इसमें इलायची का पाउडर भी डाल देंगे तो और भी अच्छा फ्लेवर इसमें आ जाएगा। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम मिक्स करते हुए ठंडा करेंगे। तो इसको रख देते हैं 10-15 मिनट के लिए। जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम इस तरह की कोई थाली, ट्रे या कोई भी चीज़ है बर्फ़ी को सेट करने के लिए वो हम ऑयल से ग्रीस करके इस तरह से रेडी कर लेंगे। कोई भी थाली का यूज़ कर सकते हो आप अगर आपके पास ट्रे नहीं है तो। उसके बाद जब 15 से 20 मिनट हो जाएंगे तो ये जो बर्फ़ी का मिक्स है इस तरह से ठंडा होके डो जैसा बन जाएगा। बीच-बीच में ये जो बर्फ़ी का मिक्स है इसको ठंडा करते हुए चलाते भी रहना है। मैं इसको बीच बीच में था और पंखे के नीचे थोड़ी देर के लिए मैंने इसको रखा था, मतलब 15 से 20 मिनट के लिए, तब तक ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया।
अब ये देखिए, अब ये मिक्स करने के बाद हमारा जो मिक्स है ये बिल्कुल रेडी है। हल्का सा ही ये गुनगुना गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। हल्का सा गुनगुना गर्म जब ये रहे, इस तरह से बन जाए तो हम इसको ट्रे में डाल देंगे। इन केस कि ये इस तरह से डो जैसा ना बने या सेट ना हो या फिर ऐसे गीला गीला रहे तो एक बार बर्फ़ी के मिक्स को दो तीन मिनट के लिए गैस पे पका लेंगे तो ये बिल्कुल इस तरह से डो जैसा बनने लग जाएगा। अब ये बिल्कुल डो जैसा बन चुका है, इसलिए हमने इसको ट्रे में डाल के अच्छी तरह से फैला के सेट करने के लिए रख देना है। थोड़ा सा टैप टैप करेंगे ताकि फिंगर का जो निशान है ऊपर से वो ख़त्म हो जाए। थोड़ा बहुत इसको ड्राई फ्रूट से ऊपर से सजा सकते हो। हलवाई इसके ऊपर जो मगज होता है, कुकुम्बर वाला, खीरे वाला जो मगज होता है वो इसके ऊपर डालते हैं। तो अभी ये खीरे वाला जो मगज आता है वो आप इसके ऊपर डाल सकते हो, या चाहो तो आप कटे हुए पिस्ता, बादाम या जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास है यहाँ पे डाल सकते हो। अच्छे से इसको रख देंगे सेट होने के लिए चार से पाँच घंटे के लिए। ओवरनाइट रख देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चार से पाँच घंटे में हमारी बर्फ़ी है बिल्कुल सेट हो चुकी है और उसके बाद इसको हम कट करेंगे। अब कट करने के लिए नॉर्मल जैसे भी पीसेस आपको अच्छा लगे वैसे आप इसको कट कर सकते हो। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही परफेक्ट बर्फ़ी बनके रेडी हुई है। इसको कट करने के लिए नॉर्मल हमने स्क्वायर शेप में ही कट किया है। चाकू से बस ऐसे ही नॉर्मली स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा अगर क्या होता है कि कभी-कभी जो चाशनी होती है वो ज़्यादा गाढ़ी होने की वजह से बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है बर्फ़ी, तो टाइट ना हो उसके लिए आपने पहले एक डेढ़ घंटे में ही आपने इसको चेक कर लेना है। तो अब ये बिल्कुल रेडी है, हमने इसके पीसेस को निकाल लिया है। बिल्कुल सॉफ्ट बर्फ़ी है। अगर मैं आपको इसे तोड़ के दिखाऊं तो आप देख सकते हो बिल्कुल जैसे हलवाई के दुकान पे बनाते हैं, बिल्कुल परफेक्ट सॉफ्ट और एकदम मॉइस्ट बर्फ़ी बन के रेडी है। खाने में एकदम मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी बन के रेडी है और बेसन की है तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही परफेक्ट बर्फ़ी है। थर्ड हम बनाएंगे त्योहारों में बनने वाली स्ट्रीट स्टाइल आलू की टिक्की, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है।
तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा यहाँ पे आलू, उबले हुए आलू लिए हैं मैंने, यहाँ पे आधा किलो है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो, मतलब कि आठ दस आलू आप मीडियम साइज़ के ले सकते हो। उसके बाद इसे हमें कद्दूकस करना है, या तो फिर हाथ से मैश कर सकते हो या तो इसको कद्दूकस कर ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसको ग्रेड से बिल्कुल अच्छे से कद्दूकस कर देना है, मोटा या बारीक आप जैसे चाहो वैसे कर सकते हो इसको। ये देखिए इस तरह से हमें सारे आलू कद्दूकस करके रेडी कर लेना है। अब इसके बाद हमें इसके लिए फिलिंग बना, अंदर आपने देखा होगा कि टिक्की के अंदर फिलिंग भी होती है, तो आप फिलिंग अलग से किसी भी चीज़ से बना सकते हो, जो कि मैंने ऑलरेडी कई बार बताया है आपको। दाल से भी बनाई है हमने, बहुत सारी अलग अलग चीज़ों से बनाया है, बहुत सारे तरह के फिलिंग इसके अंदर बनाए जाते हैं। आज हम सेम आलू का ही फिलिंग बनाएंगे। सबसे पहले एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल डाला है, थोड़ा सा जीरा और उसके बाद लहसुन और अदरक को बारीक काट के डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पे हरी मिर्च डालेंगे, स्पाइसी आप कम ज़्यादा रख सकते हो, तो हरी मिर्च दो तीन मैंने काट के डाल दिया है।
आधा प्याज हमने डाला है, आप कम ज़्यादा करके डाल सकते हो जो भी चीज़ें। इसे हमें भूनना नहीं है, हल्का सा रोस्ट करना है कि जो मसाले हैं वो थोड़े से पक जाएं। बस इसको थोड़ा सा ऐसे मिक्स करेंगे, उसके बाद मसाले डाल देंगे इसके अंदर। थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, उसके बाद थोड़ा सा ही धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच आप सारी चीज़ें लगा सकते हो। और गरम मसाला पाउडर भी एक चौथाई चम्मच और दो पिंच हमें डालना है काली मिर्च का पाउडर, क्रश करके भी डाल सकते हो। उसके बाद आधा टीस्पून हमें डालना है आमचूर का पाउडर, ये थोड़ा सा खटास के लिए अच्छा रहेगा इसमें डालने से। और उसके बाद स्वादानुसार नमक डाल देना है। हाफ टी स्पून मैंने नमक डाला है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो या फिर अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जो आलू हमने कद्दूकस करके रखा था उसमें से थोड़ा सा आलू हम इसके अंदर डाल देंगे, मतलब कि आधा कप के करीब आप ऐसे कद्दूकस किया हुआ आलू आप डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये हमारा जो फिलिंग है बन के रेडी है। हम आलू की ही फिलिंग करेंगे। इसके अंदर वेजिटेबल्स आप बहुत सारे डाल सकते हो, आप इसके अंदर मटर डाल सकते हो, जो कि मैंने पहले से उबले हुए थे तो इसीलिए मैंने पैन में नहीं डाला। अब हम यहाँ पे डालेंगे। तो मटर को थोड़ा सा उबाल के उसको थोड़ा सा क्रश करके कूट के इस तरह से आप डाल सकते हो। और हरा धनिया काट के हम इस तरीके से इसमें डाल देंगे। इसके अलावा आप कटे हुए बारीक बारीक कटे हुए गाजर डाल सकते हो, बीन्स डाल सकते हो, शिमला मिर्च डाल सकते हो, बहुत सारे अलग अलग तरह की सब्जियां आप इसके अंदर डाल सकते हो। तो जो भी आपको पसंद हो वैसे आप इसके अंदर चेंजेस कर सकते हो। हम ये बेसिकली फिलिंग बना रहे हैं, जो हमने बाकी का आलू बचा के रखा है ना, उसकी हम टिक्की बनाएंगे, उसके अंदर ये वाली चीज़ हम फिल करेंगे। तो इस तरीके से हमें छोटे छोटे बॉल्स इसके बना के रेडी कर लेना। छोटा छोटा ऐसे पेड़ा टाइप का आपने बना लेना है ताकि फिलिंग करने में ईजी रहे। ये देखिए इस तरह से। तो ऐसे ही हम सारे बना के रख लेंगे जितने भी बनेंगे। तो फिलहाल के लिए रहे बहुत ज़्यादा नहीं बना रहे, आलू हमने कम ही यूज़ किया है। तो इस तरीके से सारे छोटे बड़े जो भी साइज़ के आप बनाना चाहते हो टिक्की, उस साइज़ के आपने बॉल बना के रेडी कर लेना है। फिलिंग आप ज़्यादा भी भर सकते हो। उसके बाद जो बाकी का जो हमारा आलू था उसके अंदर थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और ये जो धनिया था हमारे पास बचा हुआ वो हम डाल देंगे इसके अंदर अच्छे से। अब हम इसको मिक्स करेंगे, लेकिन उससे पहले क्या करना है कि हमें इसमें बाइंडिंग के लिए एक आइटम डालना है जो है कॉर्नफ्लावर या फिर कॉर्न स्टार्च बोलते हैं इसको, या फिर अरारोट भी बोलते हैं। तो दो चम्मच डालना है आपने, अगर आपने इसे तवे पे फ्राई करना है, जैसे आलू की टिक्की तवे पे फ्राई करते हैं ना, अगर तवे पे फ्राई करना है तो दो चम्मच काफ़ी रहेगा। अगर आपने इसको डीप फ्राई करना है, मतलब कि कढ़ाई में डाल के बिल्कुल डीप फ्राई करना है, तो चार से पाँच चम्मच इसके अंदर डालें, क्योंकि बाइंडिंग होनी बहुत ज़रूरी है। तवे पे तो इतना ज़्यादा बाइंडिंग का प्रॉब्लम नहीं आता, लेकिन जब डीप फ्राई करते हैं तो हमारी आलू की टिक्की फटे ना, इसके लिए हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर डाला है। तो बस इस तरीके से मिक्स करने के बाद हमें इसको एक ऐसे पोर्शन लेना है, इस तरह से कटोरी जैसा थोड़ा सा शेप बनाना है इस तरीके से, क्योंकि हम इसके अंदर फिलिंग करने वाले हैं। तो आप इसके अंदर वो जो हमने आलू बना के रखा था उसकी फिलिंग इसके अंदर हम कर देंगे।
अब उसके बाद ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हाथों से थोड़ा सा दबाते हुए इसको अच्छी तरह से पैक कर देना है। अच्छा, फीलिंग मैंने ऑलरेडी कई वीडियो में अलग-अलग तरीके की बनाई है। जैसे कि आपने देखा होगा कि पंजाब में सबसे ज़्यादा ऐसे टिक्की चलती है जिसके अंदर दाल की फीलिंग होती है, जो चने भिगा के उसका तड़का वगैरह लगा के चने की दाल की फीलिंग बनाई जाती है, जो कि मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ वीडियो। तो आप वो चाहो देखना तो देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, या फिर आप मेरे चैनल पे जाके बहुत सारी टिक्की की प्लेलिस्ट है तो वो आप देख सकते हो। मतलब स्ट्रीट फूड ऐसा है बहुत सारे प्लेलिस्ट, तो आप वो देखेंगे तो उसके अंदर मिल जाएगा। तो इस तरह से हमें बिल्कुल अच्छे से फ्लैट कर लेना है टिक्की को। अभी पूरा फ्लैट नहीं करना है क्योंकि मैंने पूरा फ्लैट नहीं किया, और उसको हम बाद में जब फ्राई करेंगे तो पूरा फ्लैट अच्छे से करके फ्राई करेंगे। अब ये देखिए दूसरा भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। पहले छोटी इस तरह से कटोरी टाइप का इसको हम बनाएंगे, उसके बाद इसके अंदर फिलिंग भर के अच्छे तरह से इसको हम पैक कर देंगे। बिल्कुल भी फिलिंग बाहर नहीं आना चाहिए, जो साइड में क्रैक्स है ना वो क्रैक होने चाहिए, क्योंकि इसी से काफ़ी ज़्यादा अच्छे से क्रिस्पी होंगे हमारे आलू की टिक्की। ये देखिए, तो इसी तरह से हमें सारे बना के रेडी कर लेना है। उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। ऐसे ही हमने सारे बना लिए हैं जितने भी टिक्की बनी। लास्ट में जो एक टिक्की बच गया था उसमें काफ़ी ज़्यादा फीलिंग थी, तो वो मैंने इस तरह से मिक्स करके बना दिया है। अब इसको हम फ्राई करते हैं। हम तवे पे फ्राई करेंगे तो इसीलिए हमने कॉर्नफ्लावर कम ही डाला था। तवा मैंने यहाँ पे रख दिया है टिक्की वाला गैस पे। इसके ऊपर हम डालेंगे ऑयल। ऑयल डाल के इसको हम थोड़ी देर के लिए गर्म होने देंगे और उसके बाद जब गर्म हो जाएगा तो ये जो टिक्की है ना इसको हमें थोड़ा सा फ्लैट करके फिर डालना है, क्योंकि अभी हमने तो ऐसे ही गोल गोल बना के रख लिया था, थोड़ा कम फ्लैट किया था। तो अपने हाथों से इस तरह से अच्छे से दबा देना है और साइड में अगर थोड़ा बहुत ज़्यादा निकल जाए तो अच्छा कर लेना है, इसका गोल कर लेना है। उसके बाद इसके अंदर हमें डाल देना है। ऐसे ही सभी टिक्की हमें करना है फ्राई। तो ऐसे ही थोड़ा सा प्रेस करके करेंगे ना तो क्या होगा कि साइड थोड़े से अच्छे क्रैक को उसके अंदर आएगा साइड में, तो उससे काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी होंगे हमारे जो टिक्की है। तो इसी तरीके से हमें सारे टिक्की इसी तवे पे अच्छे से डाल देना है। फ़िलहाल के लिए मैंने अभी तीन ही डाला है, तीन हम पहले सेक लेते हैं इसको, बस तीन हम बाद में डालेंगे। अभी जितने भी है वो आप इस टाइम पे धीरे धीरे करके इसी तरह से फ्राई कर सकते हो। अच्छा, जब एक दो मिनट हो जाए इसको ऐसे फ्राई होते हुए ना, तो इस तरह से आपने इसको पलट देना है और दोनों तरफ से बिल्कुल अच्छे से ब्राउन करना है, क्रिस्पी कर लेना है। आपने देखा होगा कि जो टिक्की वाले भैया बेचते हैं ठेले पे टिक्की, तो उनकी जो टिक्कियाँ होती है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होती है, मतलब थोड़ी ज़्यादा ही क्रिस्पी होती हैं। तो उसके लिए क्या करना होता है, ये जो साइड में टिक्की आप देख रहे हो कि मैंने रख दिया, इसको हमने अभी सिंगल फ्राई किया है, मतलब कि इसको अभी हमने सिर्फ एक बार थोड़ा सा फ्राई किया और उसके बाद इसको हम साइड में लगा देंगे इस तरह से। तो जब हम साइड में लगा देंगे तो क्या होगा कि ये साइड में धीरे धीरे सिकेंगे और धीरे धीरे सिकने की वजह से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे। और उसके बाद हम इसको डबल फ्राई कर लेंगे तो और भी ज़्यादा ये क्रिस्पी हो जाएंगे। तो इसीलिए इस तरह से साइड में रखते हैं ताकि जो मॉइस्चर है वो धीरे-धीरे टिक्की का ख़त्म होता जाएगा और फिर धीरे-धीरे ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी होते जाएंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए मैं आपको पलट के दिखाता हूँ, ये देखिए इस तरह से हमारी जो टिक्कियाँ हैं वो साइड में क्रिस्पी होती जाएंगी। तो पहले थोड़ा फ्राई करके बस साइड में इस तरह से लगा देना है और बाकी के फ्राई करते जाना है, लेकिन साइड वालों का भी ध्यान रखना है ताकि वो जल ना जाए, क्योंकि जो हीट है वो साइड में भी तो लग रही होगी ना, तो इसीलिए बस इस तरह से हमें चा-, जो सारी टिक्कियां हैं इसी तरह से फ्राई करते जाना है, साइड में लगाते जाना है। और साइड में लगाने के बाद जो बाकी का फ्राई हो जाए जब, तो जो साइड में हमने रखा है उसको भी हम धीरे-धीरे करके डबल फ्राई करेंगे। जब उसको हम डबल फ्राई करेंगे ना तब वो ज़्यादा क्रिस्पी होंगी टिक्कियाँ। अब देखिए अब ये मैं सारे फ्राई कर चुका हूँ, तो मैंने क्या किया कि जो बाकी के जो हमने साइड में रखे हैं ना वो भी मैं बीच में करके इस तरह से डबल फ्राई कर रहा हूँ। तो डबल फ्राई करने की वजह से हमारी जो टिक्की है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बिल्कुल ऐसा टेस्ट आएगा जैसे कि हम मार्केट से लेके आते हैं टिक्की, तो बिल्कुल सेम टू सेम बनेगा। तो इस तरह से हमें डबल फ्राई करना होता है और ऐसे ही लो फ्लेम पे, अ, लो या फिर फ्राई करना होता है। अगर हम हाई फ्लेम पे करेंगे तो क्या होगा कि हमारी जो टिक्की है वो ऊपर से तो ब्राउन हो जाएगी और अंदर से जो मॉइस्चर है वो ख़त्म नहीं होगा। तो जब मॉइस्चर ख़त्म नहीं होगा तो हमारी टिक्की क्रिस्पी नहीं होगी, अंदर से कच्ची होगी और बाहर से ही सिर्फ ब्राउन होगी। तो इसीलिए हमें लो फ्लेम पे इसे लॉन्ग टाइम तक यानी देर तक फ्राई करना है। तो देखिए इसी तरह से हमने डबल फ्राई इसको कर लिया है, फिर से हमने इसको साइड में रख दिया है। थोड़ा सा जब ऑयल इसका निकल जाए इस तरीके से, तब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको हम फिर, अ, साथ के साथ सर्व करते जाएंगे। जब आपको खाना हो तभी आप इस तवे पे से उठाएं, नहीं तो आप इसको तवे पे ही रहने दें ताकि ये गर्म रहे और बिल्कुल क्रिस्पी होती रहे। ये देखिए इस तरह से हमने निकाल लिया है इसको और ये सारी टिक्की हमने बना के रेडी कर ली है। अब आप चाहो तो इसे किसी भी चीज़ के साथ, जैसे, अ, आपने देखा होगा कि आलू की टिक्की बहुत सारे अलग-अलग तरीके से हर जगह पे सर्व की जाती है। कुछ लोग इसे छोले की सब्जी के साथ खाते हैं, कुछ लोग इसे ऐसे ही चाय के साथ एंजॉय करते हैं, चटनी के साथ। तो आप इसको एज ए चटनी के साथ खा सकते हो या फिर जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे खा सकते हो। ये देखिए इस कितना क्रिस्पी है, कितना परफेक्ट है। अभी मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए बिल्कुल अंदर से फुल फीलिंग भरी हुई है और एकदम क्रिस्पी है, बाहर से अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है और बिल्कुल परफेक्ट आलू की टिक्की बनके रेडी है।
फोर्थ रेसिपी हम बनाएंगे बिना गैस जलाए हेल्दी चना लड्डू, भुने हुए चने से लड्डू। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए होगा एक बाउल, जिसके अंदर हमें चाहिए होगा ये जो भुने हुए चने मिलते हैं मार्केट में ना, ये चने ऑलरेडी भुने हुए रहते हैं, तो हमें कोई भी घी वगैरह डाल के इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है। तो ये ऑलरेडी भुने हुए रहते हैं। इनको हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, कप से बताऊँ तो ये दो कप है और ग्राम में ये ढाई सौ ग्राम वाला पैकेट मिलता है, वो वाला मैंने यूज़ किया है।
इसमें कोई भी मतलब छिलका नहीं है। अगर आप छिलके वाला भी लेना चाहो तो छिलके वाला भी ले सकते हो। आपने देखा छिलके वाला मिलता है, लेकिन बिना छिलके का भी मिलता है, तो आप बिना छिलके वाला मिले तो वो भी ले सकते हो। तो दोनों में से जो भी आपके पास है आप यूज़ कर सकते हो। अब जो लड्डू हम बनाने वाले हैं वो इसी चने का बनाने वाले हैं। इसमें हम यूज़ करेंगे थोड़े से काजू और बादाम, मतलब कि ड्राई फ्रूट। यहाँ पे 20 से 25 बादाम हमने लिया है। अगर पहले से रोस्ट किया हुआ बादाम रहेगा तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद हम डालेंगे 20 से 25 ही काजू, और काजू बादाम डालना ऑप्शनल है, अगर आप नहीं भी डालेंगे तब भी चल जाएगा। इसके अलावा आप और भी बहुत सारे ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। उसके बाद हम इसको थोड़ा हेल्दी तरीके से बना रहे हैं ना, तो इसमें हम चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। हम इस तरह से जो मिश्री होती है, धागे वाली जो मिश्री होती है वो चीनी से थोड़ी हेल्दी होती है, तो हम यहाँ पे मिश्री का यूज़ करेंगे। आधा कप से ज़्यादा थोड़ा सा डाला है हमने, मतलब कि ये डेढ़ सौ ग्राम है। थोड़ा सा ही इलायची का पाउडर हम इसके अंदर डाल देंगे। इसके अलावा अब हम और कुछ नहीं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप इसके अंदर और भी डाल सकते हो, जैसे कि मिल्क पाउडर डाल सकते हो मावा जैसा टेस्ट के लिए, कोकोनट का पाउडर डाल सकते हो। इसके अलावा कोई और ड्राई फ्रूट जो काजू मगज वगैरह जो भी बहुत सारे ड्राई फ्रूट आते हैं वो भी आप इसके अंदर मिक्स कर सकते हो, मखाने डाल सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन हैं इसको और भी ज़्यादा अच्छे से बनाने के लिए। लेकिन चने जो हैं वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं, भुने चने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डाल रहे, बस इसी को डाल के हमें मिक्सी में अच्छे से पीस के पाउडर जैसा बना के रेडी करना है। ये देखिए, मिक्सी को धीरे धीरे करके रोक रोक के चलाना है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से पाउडर बन के रेडी हो जाएगा। जैसे से पाउडर बन जाए तो एक बाउल में हमें निकाल लेना है। लेकिन उससे पहले क्या करना है, ये देखिए, जब हम इस पाउडर को ऐसे देखेंगे तो ये इस बिल्कुल अच्छे से पिस चुका है, लेकिन ये अच्छे से पिसा हुआ नहीं रहता, इसलिए एक बार इसको हम छान लेंगे छाननी में। थोड़ा सा छाननी में छानने से क्या होगा कि इसमें थोड़ी बहुत जो चीनी होगी, जो एक्स्ट्रा बड़े बड़े टुकड़े होंगे वो निकल के आ जाएगा, या चने के थोड़े बड़े बड़े टुकड़े होंगे वो निकल के आ जाएगा। तो बाकी के जो बैचेस हैं उनके साथ हम इसको मिला के पीसते रहेंगे, मतलब कि तीन चार बैच लगेंगे इसको पीसने में, धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करना है और अच्छे से इसको छानने में इसी तरह से छानते जाना है। और ऐसे ही सारे हमने छान के रेडी कर लिया है। ये देखिए, टाइम बच जाए इसलिए मैंने एक ही बैच आपको दिखाया, बाकी दो तीन बैच में इसको मैंने अच्छे से पाउडर बना के रेडी कर लिया है। अब ये बिल्कुल रेडी है, इसको ना तो भुनने की ज़रूरत है, ना ही इसमें कोई घी तेल वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत है। इसको हम कंप्लीट बिना घी के बनाने वाले हैं। अब इसके अंदर हमें डालना है, चाहे तो आप गर्म पानी, उबला हुआ पानी पहले से रखा हुआ हो वो थोड़ा सा ठंडा करके वो आप वो यूज़ कर सकते हो, या पहले से उबला हुआ दूध या हल्का गर्म दूध भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे आधा कप के करीब दूध यूज़ किया है। दूध को थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालना है और अच्छी तरह से इसको मिक्स करते जाना है, मतलब कि दूध धीरे-धीरे करके डालना है ताकि ये बहुत ज़्यादा गीला ना हो जाए, क्योंकि हमें इसको गैस पे पकाना नहीं है बिल्कुल भी, तो इसलिए गीला नहीं करना, इसको टाइट रखना है, एकदम टाइट डो की तरह बना के रेडी करना है।
धीरे धीरे करके दो दो चम्मच करके दूध इसमें डालते जाएं और आधा कप से ज़्यादा इसमें थोड़ा सा दूध यूज़ होगा। तो आधा कप से ज़्यादा दूध आप एक ही बार में मत डालें, धीरे धीरे करके डालें ताकि ये बिल्कुल परफेक्ट और अच्छे से जो डो है वो बन के रेडी हो। क्योंकि जो चीनी हमने इसके अंदर डाला है, जो मिश्री है, वो भी थोड़ा बहुत मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, तो उसकी वजह से ये और भी गीला हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से जब ये बिल्कुल डो जैसा बनने लग जाए, थोड़ा टाइट होने लग जाए, इस तरह से टाइट डो बना के हमें रेडी करना है इस तरह से। ये देखिए, ताकि इसके हम बिल्कुल आसानी से और परफेक्ट लड्डू बना के रेडी कर सकें। इन केस ये गीला हो जाए, कभी भी कभी ज़्यादा दूध हो जाता है या चीनी पिघल जाए इसके अंदर तो गीला हो जाता है, तो इसके अंदर थोड़ा सा चने का पाउडर और डाल सकते हो या फिर कोई कोकोनट पाउडर या मिल्क पाउडर वगैरह भी मिक्स कर सकते हो इसके अंदर, तो ये वापस से टाइट हो जाएगा। तो अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है। ऊपर से थोड़ा सा मैंने ऑयल लगा दिया है ताकि हाथों में बहुत ज़्यादा ये चिपके ना, वैसे चिपकेगा तो नहीं, बिल्कुल परफेक्ट है ये। अब हम इसके लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। आप इसके लड्डू के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो, जैसे इसके मैं यहाँ पे छोटे-छोटे लड्डू बना रहा हूँ। आप इसके अलावा इसके छोटे-छोटे पेड़े भी बना सकते हो। इसको आप चाहो तो बर्फ़ी की तरह भी सेट कर सकते हो, या फिर अगर आप इसके छोटे-छोटे रोल जैसा बनाना चाहो तो आप वो रोल जैसा भी इसको बना के रेडी कर सकते हो। लेकिन हलवाई के दुकानों पे आपने देखा होगा कि ज़्यादातर इसके लड्डू ही फेमस होते हैं। चने के जो लड्डू होते हैं वो फेमस होते हैं काफ़ी ज़्यादा। ये बिना भुने और बिना इसमें घी वगैरह का यूज़ किए बन जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होता है, घर में कोई भी इसको खा सकता है। और इसमें इसीलिए हमने चीनी भी नहीं डाला, मिश्री डाला है ताकि और भी ज़्यादा ये हेल्दी रहे और कोई भी खा सके। और काजू बादाम मैंने इसलिए डाला है क्योंकि हमारे घर पे बच्चे हैं काफ़ी सारे, तो वो एक एक करके लड्डू धीरे धीरे करके ये खा के ख़त्म कर देते हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे काजू बादाम भी डाल दिया ताकि जो बच्चे हैं वो इधर उधर से ऐसे काजू बादाम नहीं खाते तो इसमें खा लेंगे। अब उसके बाद हम इसके लड्डू बना लेंगे। सारे लड्डू हम इसी तरह से बनाते जाएंगे। और इसके अलावा आप इसको अगर बर्फ़ी की तरह सेट कर रहे हो तो इसको बर्फ़ी की तरह सेट करने के बाद आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देना और उसके बाद इसको बिल्कुल सिंपल जैसे बर्फ़ी कट करते हैं वैसे ही कट कर लेना, तो बिल्कुल बर्फ़ी की तरह ये रेडी हो जाएगा। अब ये लड्डू बन के रेडी हैं। इसके ऊपर हम थोड़ा सा काजू या बादाम जो भी आप इसके ऊपर चाहें सजाना चाहें इसको आप सजा सकते हैं, कटे हुए पिस्ता भी लगा सकते हैं या जो भी आपको अच्छा लगे वो आप इसके ऊपर लगा सकते हो। और इसको हमने मिक्सी में पीसा है तो बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं, हल्का सा ये दानेदार ही रहता है, मतलब कि बहुत ही परफेक्ट लगेगा खाने में, बहुत ही एकदम मुंह में घुल जाने वाले लड्डू बन के रेडी हैं। देखिए बिल्कुल परफेक्ट है और एकदम सॉफ्ट भी है। इसको फ्रिज में थोड़ी देर रखेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। और इसे आप कितना भी टाइम रखें तब भी ये ख़राब नहीं होगा, मतलब कि दूध डाला है तो उसकी वजह से हो सकता है कि जल्दी ख़राब हो जाए, लेकिन दो तीन दिन से ज़्यादा रखता भी कौन है, तो दो तीन दिन के अंदर आप इसको खा के ख़त्म कर सकते हो। फिफ्थ रेसिपी हम बनाएंगे राइस बर्फ़ी, यानी चावल की बर्फ़ी, बहुत सॉफ्ट और बहुत ही परफेक्ट।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक पैन जिसमें हमें दो चम्मच घी या फिर ऑयल दोनों में से कोई भी एक चीज़ डाल लेना है और इसे थोड़ा सा गर्म होने देना है। जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाए तो इसमें हम एक कप लेंगे यहाँ पे चावल।
घर में जो आप घर में खाने के लिए जो चावल बनाते हो ना, राइस, आप वही वाला यूज़ कर सकते हो। मैंने एक कप लिया है, मतलब कि ग्राम में बताऊं तो ये 200 ग्राम है और ये टुकड़े वाले चावल हैं, मतलब कि आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, जो खीर में यूज़ करते हैं आप वो भी यूज़ कर सकते हो। ये एक कप चावल हम इसमें डालेंगे और उसको धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा हम बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनेंगे। लेकिन चावलों को ऐसे डायरेक्ट नहीं भूनना होता है। क्या करना होता है, पहले पहले चावल को थोड़ा सा धो लेना है, उसके बाद कढ़ाई में डाल के उसको थोड़ा सा सुखाना है, कपड़े से पोंछ के, पहले पहले कपड़े से पोंछ लेना है सभी चावल को तौलिए में डाल के, उसके बाद कढ़ाई में डाल के उसको थोड़ा सा सुखाना है, फिर इसको ऑयल डाल के थोड़ा सा भूनना होता है। तो ये प्रोसेस मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, इसीलिए वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे नहीं दिखाया। और हम थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में, तो इसीलिए मैंने काफ़ी सारे चावल को धो के अच्छे से सुखा के रखा हुआ था। तो ये देखिए, जैसे ही हम इसको चार से पाँच मिनट इस तरह से भूनेंगे लो फ्लेम पे, तो इसका जो कलर है ये इस तरह से ब्राउन हो जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल ये अच्छे से भून चुका है, बस इतना ही भूनना है हमें। इसे चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पे भूनना है ताकि अंदर तक अच्छे से पक जाए। उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको पंखे के नीचे रख देना है ठंडा होने के लिए। अब एक दूसरे पैन में हमें चाहिए होगा आधा कप चीनी। आधा कप चीनी मैंने यहाँ पे लिया है, मतलब कि 100-120 ग्राम के करीब है, 120 ग्राम आप चीनी ले सकते हो। इसको पैन में डालेंगे, लेकिन इसको हम बिल्कुल भी चलाएंगे नहीं, इसको ऐसे ही थोड़ा सा कैरेमलाइज होने देंगे, ऐसे ही थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे। देखिए, जैसे ही एक दो मिनट होगा इस तरह से मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद जब थोड़ा और मेल्ट हो जाए, इतना मेल्ट हो जाए, तब आपने इसको धीरे धीरे करके चलाना शुरू करना है। इससे क्या होगा कि जो हमारी बर्फी वो थोड़ी और ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसको चीनी को हम इसलिए ब्राउन कर रहे हैं ताकि हमें अलग से कलर भी डालने की ज़रूरत ना पड़े और इससे काफ़ी ज़्यादा कैरेमल वाला अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, अगर ज़्यादा ब्राउन कर दिया तो चीनी जो है वो जल जाएगी और फिर जला हुआ टेस्ट आएगा। तो इसीलिए हल्का सा ही जैसे इस तरह से ब्राउन हो तो उसके बाद आपने यहाँ पे दूध डाल देना है। एक कप यानी कि एक गिलास दूध आपने यहाँ पे डाल देना है। एक गिलास दूध धीरे धीरे करके डालना है। देखिए इस तरह से जैसे मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे धीरे धीरे करके। अगर हम एक ही बार में डाल देंगे तो क्या होगा कि चीनी जो है वो तले में चिपक जाएगी और फिर उसको निकालना काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा निकालने में, और मेल्ट होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसीलिए ये आपने क्या करना कि इस तरह से धीरे धीरे करके ये प्रोसेस करना है, धीरे धीरे करके दूध डालना है और ये जब बिल्कुल अच्छे से आपस में मिक्स होके घुल जाए, सारा दूध इसमें डाल देना है। तो टोटल मैंने यहाँ पे एक गिलास दूध डाल दिया है, मतलब कि 250 ml है, एक कप दूध है। अब अच्छे से इसको हमें उबालना है, एक दो मिनट तक इसको उबलने देते हैं। तब तक हमें क्या करना है, अच्छा एक दो चीज़ें इसमें और डालनी है, वो हम इसके बाद थोड़ी देर में डालेंगे। पहले जो हमने चावल ठंडे होने के लिए रखे थे उसको हमने ठंडा करके बिल्कुल अच्छे से जब ये बिल्कुल हाथ लगाने के लायक हो जाए, ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है, तब हम एक मिक्सी वाले जार में डालेंगे इसको और इसका एक पाउडर बना लेंगे।
आपने क्या करना है कि चावल अगर पाउडर नहीं बन रहे हैं तो आपने क्या करना कि इसमें दूध डाल के थोड़ा सा पेस्ट बना सकते हो, लेकिन पाउडर बन जाता है मिक्सी में ईजिली, क्योंकि ये हल्का सा दरदरा ही रहेगा, बिल्कुल चक्की की तरह आटा नहीं बनेगा। अगर आप आटा यूज़ करेंगे तो वो दरदरापन नहीं, भुना हुआ नहीं रहेगा, तो कच्चा टेस्ट आएगा उसमें। इसीलिए चावल का आटा हमने यूज़ नहीं किया है, हमने इस चावल को ही डायरेक्टली भून के और इस तरीके से दरदरा हल्का सा पीस लिया है। हल्का सा दरदरा ही रहेगा, मिक्सी में बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होगा। तो बस इतना बिल्कुल रेडी है। अब हम क्या करेंगे, ये जो दूध हमारा उबल रहा है इसके अंदर हम डालेंगे सबसे पहले तो एक बड़ा चम्मच, एक टेबलस्पून घी। घी कम ज़्यादा करके आप डाल सकते हो। घी थोड़ा बर्फ़ी को सॉफ्ट रखने के लिए डाल रहा हूँ, बर्फ़ी का जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाएगा। और उसके बाद थोड़ा सा इलायची का पाउडर हमें यहाँ पे डाल देना है। अच्छा, अगर आपके पास हो ब्राउन कलर तो ब्राउन कलर भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, थोड़ा सा बर्फ़ी को ब्राउन रखने के लिए, रोस्टेड वाली बर्फ़ी रखने के लिए, उस कलर हल्का सा ब्राउनिश रखने के लिए मैंने यहाँ पे चीनी को ही कैरमलाइज कर दिया था, तो उससे काफ़ी अच्छा कलर आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार मिक्स करेंगे। जैसे ये एक बार दूध उबल जाता है तो हम इसमें जो चावल का पाउडर हमने बना के रखा है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। कलर मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, और कलर अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चॉकलेट वाला कलर मार्केट में मिलता है तो आप डाल सकते हो चॉकलेट वाला कलर। बाकी अगर आप कैरमलाइज नहीं करना चाहते, चीनी को डायरेक्टली आप ऐसे दूध और चीनी को मिक्स करना चाहते हैं तो ब्राउन कलर तो नहीं आएगा, आप ऐसे ही मिक्स कर सकते हो। उसमें आप कोई भी कलर डाल के अलग कलर में आप इसको बना सकते हो। मैंने कैरेमल इसीलिए बनाया ताकि थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आए चावल की बर्फ़ी में। बाकी आपको जैसा भी अच्छा लगे आप इसके अंदर चेंजेस कर सकते हो। बस इसको डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे और लगातार इसको पकाते जाएंगे लो फ्लेम पे। जब ये बिल्कुल पकाने के बाद ये इस तरह से डो जैसा बन जाए तो इसका मतलब बिल्कुल रेडी है। अगर इसे आप थोड़ा और पकाना चाहते हो, आपको ऐसा लग रहा है कि जो चावल है वो दानेदार होने की वजह से थोड़े बहुत कच्चे हो सकते हैं, तो इसमें क्या करना, थोड़ा बहुत आप पानी डाल के इसको थोड़ा बहुत आप पानी आधा कप के करीब डाल के इसको और मिक्स करना है। एक दो मिनट तक और पका लेना है ताकि जो थोड़े बहुत कच्चे चावल हैं वो अच्छे से पक जाएं और उनको स्टीम भी आप कर सकते हो। जैसे कि आप इसको थोड़ी देर के लिए कवर भी कर देंगे। ये देखिए इस तरह से जब बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो आपने क्या करना कि पाँच मिनट के लिए इस तरह से कवर कर देना है ताकि इसका जो अंदर भाप बनता है ना, गैस बंद कर देना बिल्कुल। गैस बंद करने के बाद जो अंदर भाप बनेगा, स्टीम होगा, उसकी वजह से जो चावल है वो बिल्कुल अच्छे से पक जाएगा। तब तक हम क्या कर लेते हैं, तब तक इस तरह की अगर आपके पास कोई प्लेट या ट्रे कोई भी चीज़ है बर्फ़ी वाली, तो आपने इस तरह से ऑयल लगा के थोड़ा सा ग्रीस कर लेना है, जिसके अंदर हम इसको बर्फ़ी को सेट करेंगे। ये देखिए तो इस तरह से हमने ट्रे को भी रेडी कर लिया। पाँच मिनट हो चुके हैं, इसको हम ओपन करते हैं और ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको एक बार मिक्स करके एक ट्रे में डाल देंगे। ये देखिए हाथ से बिल्कुल अच्छे से सेट कर देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से क्लीन बर्फ़ी बन के निकले। अच्छा, इसके अंदर मैंने कोई भी अलग से फ्लेवर ऐड नहीं किया। जैसे कोई भी अगर आप अलग फ्लेवर देना चाहते हो, मावा वाला देना चाहते हो, तो आप इसके अंदर थोड़ा बहुत मिल्क पाउडर डाल सकते हो, या फिर थोड़ा सा आप इसके अंदर कोकोनट पाउडर डाल सकते हो, या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट का पाउडर पीस के इसके अंदर भी डाल सकते हो। जैसा भी आपको अच्छा लगे वैसा कर लेना। बहुत ही ईजी बर्फ़ी है। इसको हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लगा के इस तरीके से दो तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। तीन से चार घंटे के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये बिल्कुल सेट है, साइड से इसने बिल्कुल साइड को छोड़ दिया है और अब ये बिल्कुल रेडी है कट करने के लिए। तो बस सिंपल है, इसको चाकू से हम इस तरह से कटिंग करके रेडी कर लेंगे और जैसे भी आप इसको कट करना चाहे पीस स्क्वायर में या फिर लंबे शेप में, जैसे भी आप इसको कट करेंगे बिल्कुल आसानी से ये कट हो जाएगा। तो मैंने इसको ऐसे दो पीसेस में कट कर लिया है, मतलब कि ऐसे लंबे लंबे बड़े बड़े पीसेस इसके बना लिए हैं। अब इसको निकाल लेंगे और एक प्लेट में इसको हम अरेंज करके रख लेंगे। बहुत ही परफेक्ट और एकदम दानेदार वाली बर्फ़ी आप साइड से देख सकते हो कि हल्का सा जो राइस का दाना है वो दिखाई दे रहा है और बिल्कुल परफेक्ट देखने में है। और इसे आप घर पे खाने के लिए बना सकते हो, कभी भी आपको मीठा खाने का मन करे तो आप बना सकते हो। इसके अंदर आप गुड़ का भी यूज़ कर सकते हो, जैसे मैंने चीनी का किया तो आप गुड़ डाल के भी बना सकते हो।
लास्ट रेसिपी हम बनाएंगे बेसन का पेड़ा रेसिपी, बहुत ही परफेक्ट और सॉफ्ट हलवाई जैसे। तो इस पेड़े को बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होगा हमें एक कप बेसन। एक पैन में मैंने डाला है एक कप यानी कि डेढ़ सौ ग्राम बेसन है और इसी में हमें डालना है आधा कप जितना मैदा। आधा कप मैदा यानी कि पचास से सौ मैदा है। अब हमें क्या करना है, दोनों को साथ में ऐसे ही ड्राई सूखा ही भूनना है, इसमें कोई घी तेल वगैरह अभी नहीं डालना है। पहले इसमें हमें ऐसे ही भून लेना है पैन में या कढ़ाई में कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो, ऐसे ही ड्राई भून लेना है। इससे थोड़ा सा दानेदार भी हो जाएगा हल्का सा और हल्का सा स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। और बाद में जब हम घी डालेंगे तो वो घी कम यूज़ होगा, मतलब कम घी में इसको हम फिर बना पाएंगे। और मैदा हमने इसलिए डाला है, मैदा डालने से क्या होता है कि जो पेड़े हैं वो जब हम गोल गोल बनाते हैं तो उसमें बाइंडिंग सिर्फ बेसन से बनाते हैं तो, तो मैदा होगा तो उसकी वजह से इसमें एक अच्छी सी बाइंडिंग मिलेगी। जब पेड़े बनाएंगे तो वो टूटेंगे नहीं, बिखरेंगे नहीं, बिल्कुल परफेक्ट क्लीन पेड़े बनके रेडी होंगे। दो तीन मिनट इसको ऐसे ही भूनने के बाद ये बिल्कुल रेडी है। जब हल्का सा मतलब कलर चेंज हो जाए तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल भून चुका है। अभी हमें घी के साथ भी इसको भूनना है क्योंकि इसको बिल्कुल अच्छे से ब्राउन करना है, भूनना ज़रूरी है, तभी हमारे जो पेड़े हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे, हलवाई जैसे तभी लगेंगे खाने में। अब हम इसमें घी डालेंगे, जितना आप चाहो डाल सकते हो कम ज़्यादा करके, लेकिन हम यहाँ पे कम ही यूज़ कर रहे हैं। आधा कप यानी कि 120 ग्राम से लेके 150 ग्राम के जितना घी हमें यहाँ पे डालना है। कम ज़्यादा हो जाए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कम डालना चाहे तो आप और भी कम कर सकते हो। मैंने हलवाई के में थोड़ा सा कम ही रखा है, मतलब कि हलवाई जितना बेसन होता है उतना ही घी का यूज़ करते हैं, तो मैंने ऑलरेडी कम ही डाला है।
अब अच्छी तरह से इसको हम मिक्स करेंगे और जब तक कि ये बिल्कुल घी को छोड़ने ना लग जाए तब तक हमें इसको भूनना है, यानी कि जब तक कि ये हल्का ब्राउन या अच्छे से ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें इसको भूनना है। मतलब कि चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। लो फ्लेम पे इसको भूनना है, बिल्कुल हाई नहीं करेंगे। लो फ्लेम पे भूनेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से भून के रेडी होगा और काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आएगा। ये देखिए जैसे जैसे इसको हम भूनते जाएंगे इस तरह से हल्का हल्का करके धीरे धीरे करके ये घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। वैसे ये ज़्यादा घी नहीं छोड़ेगा क्योंकि हमने ऑलरेडी जो घी है वो कम डाला है। ये देखिए इस तरह से जब ये ब्राउन हो जाए तो थोड़ा बहुत इस तरह से ऐसे घी जैसे छोड़ता हुआ दिखाई देगा। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ये ब्राउन हो चुका है और बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। तो इतना ब्राउन होने तक का हमें इसको भूनना है। बिल्कुल अच्छे से भुना हुआ है, बिल्कुल ख़त्म है। आप देख ही सकते हो कि कलर बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। अब इसको अगर आप चेक करना चाहो कि ये भुना है या नहीं भुना तो हल्का सा हाथ में पानी लगा के इसमें छिड़क के देखना है, पानी छिड़क के देखना है। अगर छन छन करने की आवाज़ आती है, जैसे गर्म तेल में पानी डालते हैं तब आवाज़ आती है ना, तो इसका मतलब है कि बिल्कुल रेडी है। इसको दो मिनट के लिए साइड में रखेंगे। एक पैन में अब हम डालेंगे चीनी। चीनी हमने यहाँ पे डेढ़ कप यूज़ किया है, कप से, कटोरी से, जिस भी कटोरी या कप से आप मैदा या बेसन यूज़ कर रहे हो ना, उसी से उतना ही आपने चीनी डाल देना है। और जितना चीनी डाला है उसका आधा पानी डालना है, मतलब कि उसका हाफ पानी, चीनी का हाफ पानी डालना है। 300 ग्राम हमने चीनी डाला था तो 150 एम एल के करीब हमने पानी डाल दिया है, मतलब एक कप से थोड़ा कम। एक बार अच्छी तरह से हमारी ये जो शुगर सिरप है, चाशनी है, अच्छे से उबल जाए, उसके बाद हमें एक मिनट तक इसको उबालना है ताकि ये जो चाशनी है वो एक तार वाली बनने लग जाए। देखिए इस तरह से हल्की सी पतली सी तार जैसी इसमें अगर बनने लग जाए तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल चाशनी रेडी है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे क्योंकि जो चाशनी है वो बिल्कुल रेडी है। गैस बंद करने के बाद जो ये शुगर सिरप है ये हमें उसी बेसन में डालना है, लेकिन जो गैस है बिल्कुल बंद रखेंगे, गैस ऑन नहीं करेंगे। अब हमें इसको बिल्कुल भी पकाना नहीं है। ये देखिए जो ये बेसन है, बेसन को हम बर्फ़ी की तरह भी बना सकते हैं, इसको ऐसे पेड़े की तरह भी बना सकते हैं। हम बना रहे हैं पेड़े, तो पेड़े क्या होता है कि बर्फ़ी से ज़्यादा टेस्टी होते हैं और थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो इसमें थोड़ा सा मावा वाला टेक्सचर ऐड करने के लिए या तो आप मावा ऐड कर सकते हो या कोई और फ्लेवर जैसे कोकोनट पाउडर या मिल्क पाउडर आप इसके अंदर डाल सकते हो। कोकोनट डालेंगे तो कोकोनट वाला फ्लेवर आ जाएगा। इस तरह से एक चौथाई कप मिल्क पाउडर डाल देंगे तो इसमें मावा जैसा काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। इस टाइम पर अगर मिल्क पाउडर को मिक्स करेंगे तो काफ़ी अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा, कोई भी लम्स और कोई गुठलियाँ वगैरह इसके अंदर नहीं बनेगी, मतलब घी में ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर हम शुगर सिरप यानी कि चाशनी डालने के बाद में मिक्स करेंगे मिल्क पाउडर को तो मिक्स नहीं होगा अच्छे से, इसीलिए पहले ही इसको हम मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसके अंदर शुगर सिरप यानी कि चाशनी डालेंगे।
मिल्क पाउडर की जगह पे आप कोकोनट पाउडर डाल सकते हो, अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो। कोकोनट पाउडर भी नहीं है तो आप कोई ड्राई फ्रूट का पाउडर पीस के डाल सकते हो, या फिर अगर कुछ भी नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, डायरेक्टली बेसन में आप इसको बना सकते हो। ये जस्ट थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए पेड़े का, ताकि जो टेस्ट है वो अच्छा लगे और देखने में मावा जैसा फ्लेवर आए थोड़ा सा, तो इसीलिए हमने ऐड किया है इसके अंदर। बाकी स्किप कर देंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें जो चाशनी है, शुगर सिरप है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। सारा हमने डाल दिया है इसके अंदर। अब अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और बिल्कुल इसको मिक्स करते हुए हमें ठंडा करना है। गैस बिल्कुल बंद है, हमें इसको पकाना नहीं है बिल्कुल भी। हम इसको ठंडा करते जाएंगे मिक्स करते हुए। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये बिल्कुल एकदम टाइट होता जाएगा, डो की तरह बनता जाएगा। यानी कि जो चाशनी है वो एक तार वाली है, तो तार वाली चाशनी होने की वजह से जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये टाइट होने लग जाएगा, डो जैसा बनने लग जाएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे, रेड फूड कलर और थोड़ा सा येलो फूड कलर हम मिक्स करके इस तरह से डालेंगे तो काफ़ी अच्छा एकदम बाजार जैसा लुक आ जाएगा पेड़े का। तो थोड़ा सा मैंने रेड फूड कलर और थोड़ा सा ही हमने येलो फूड कलर डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डालना चाहे तो आप डाल सकते हैं, वरना स्किप कर सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए हम इसको ठंडा करेंगे। इसको हम कहीं भी पंखे के नीचे या थोड़ी देर के लिए पंद्रह या बीस मिनट के लिए कहीं भी ठंडी जगह पे रखेंगे ताकि ये जल्दी से ठंड जाए। आप इस पैन को पानी में रख के भी ठंडा कर सकते हो ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। अब जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा बीच बीच में हम इसको चलाते भी जाएंगे और करीब पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगेगा, तो इसलिए मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए पंखे के नीचे रख देता हूँ। उसके बाद आपको दिखाता हूँ। एक घंटा हो चुका है, एक घंटे के लिए हमने रख दिया था, तो एक घंटे में ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। हल्का सा अभी भी गुनगुना गर्म है, अभी ये बिल्कुल पैन को छोड़ चुका है और बिल्कुल भी ये चिपक नहीं रहा, एकदम डो जैसे ये बन चुका है। और इस टाइम पे हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब हम हाथ से इसको मिक्स कर सकते हैं क्योंकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है, मतलब कि बिल्कुल भी ये गर्म नहीं है, बस हल्का सा हल्का सा गुनगुना गर्म लग रहा है बस। अब ये देखिए, इसके अगर पेड़े या लड्डू कुछ भी बनाना हो तो वो बना सकते हैं। हल्का सा अगर पेड़ा बनाना है तो इस तरह से गोल गोल बना के देखें। अगर ये बहुत ज़्यादा गीला लग रहा हो या बहुत ज़्यादा लिक्विडी लग रहा हो तो दो तीन ऑप्शन है। आप इसको चाहे पैन को दोबारा से गैस पे रख के पका सकते हो, या मिल्क पाउडर इसमें डाल सकते हो, या इस तरह से कोकोनट का पाउडर, नारियल का पाउडर जो होता है फ्लेवर देने के लिए इसके अंदर थोड़ा सा डाल सकते हो, दो से तीन टेबल स्पून के जितना। ये देखिए, इससे होगा क्या कि ये थोड़ा सा टाइट भी हो जाएगा और इसको हम बना भी इजीली तरीके से पाएंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे तो ये बिल्कुल बनाने के लिए, मतलब अभी पेड़े बनाने के लिए रेडी हो जाएगा। अगर आप इसमें कोकोनट का ये पाउडर नहीं डालना चाहते या आपके पास नहीं है तो आप इस मिक्स को दस पंद्रह मिनट या आधे घंटे के लिए फ्रिज में भी रख देंगे, तब भी ये बिल्कुल परफेक्ट टाइट हो जाएगा। मतलब कि अगर आपके पास टाइम है तो फ्रिज में रख दे, कुछ भी और डालने की ज़रूरत नहीं है, फ्रिज में ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। फिर आप इजली तरीके से इस तरह से पेड़े गोल गोल आप बना सकते हैं। जो भी साइज़ है, जो भी आपको पसंद है शेप, जो भी शेप या साइज़ आपको बनाना पसंद है वैसे आप इसको बना के रेडी कर सकते हो। थोड़ा थोड़ा ऐसे पोर्शन लेना है, इसको गोल या लंबा करके आपने बनाना है, या रोल की तरह बना सकते हो या गोल करके पेड़े की तरह बना सकते हो, जो भी अच्छा लगे वैसे आप इसको बना सकते हो। आप इसको एज ए बर्फ़ी की तरह भी चाहो तो सेट कर सकते हो। आप एक दो घंटे के बाद कट करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से बर्फ़ी की तरह भी कट हो जाएगा। इसी तरह से हमने क्या करना कि जो पेड़े हैं वो बिल्कुल अच्छे से बना के रेडी कर लेना है। ये आप देख सकते हो कितना परफेक्ट जो पेड़ा है वो बन रहा है। वो हमने स्टार्टिंग में मैदा मिक्स किया था ना, तो मैदे की वजह से काफ़ी अच्छी इसके अंदर बाइंडिंग आ गई है। तो बाइंडिंग की वजह से इसको कोई भी क्रैक वगैरह आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, बिल्कुल परफेक्ट पेड़े बन के रेडी हो रहे हैं। ये देखिए, इसी तरह से हमने सारे पेड़े बना के रेडी कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट वगैरह, कटे हुए पिस्ता, बादाम या जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट है इसके ऊपर लगा सकते हो। चांदी का वर्क भी आप सजाना चाहो तो सजा सकते हो। मैंने थोड़े से गुलाब के फूल और थोड़े से पिस्ता से इसको सजा दिया है। अभी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। अगर मैं आपको इसे तोड़ के दिखाऊं तो आप देख सकते हो कितना परफेक्ट और कितना सॉफ्ट और कितना परफेक्ट लग रहा है देखने में। बिल्कुल हलवाई जैसे सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले पेड़े बन के रेडी हैं।
तो दोस्तों, हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे वीडियोस को अभी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आप सभी को हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।